नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Online Agriculture के प्लेटफॉर्म पर। डेडिकेशन बैच बैंक एफओ से संबंधित मैथमेटिक्स की क्लास के अंदर कैलकुलेशन पढ़ रहे थे और कैलकुलेशन के अंदर आज का जो अपना सेशन रहने वाला है वो रहने वाला है मल्टीप्लाई से संबंधित, यानी कि मल्टीप्लिकेशन। और मल्टीप्लिकेशन के अंदर आज अपन सीखेंगे मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हैं। काफी बड़े-बड़े नंबर जब अपने को परीक्षा में दे दिए जाते हैं तब मल्टीप्लाई करना काफी ज्यादा कठिन हो जाता है और कम से कम समय के अंदर स्पीड को मेंटेन करते हुए आज अपन सीखेंगे विद 100 बेस्ड मल्टीपल किस प्रकार से कर सकते हैं। साथियों आइए आसान और आसान और बेहद आसान तरीके से सीखते हैं आज के वीडियो में मल्टीप्लाई को। साथियों सबसे पहले अपन इस बात के लिए डिस्कशन भी करेंगे कि इससे पूर्व आपका सब्ट्रैक्शन और एडिशन वाला जो लेक्चर है वो कंप्लीट हो चुका है, तो आप प्रीवियस लेक्चर को अवश्य देखिएगा जिसके अंदर आप एडिशन और सब्ट्रैक्ट के बारे में थोड़ा समझेंगे। चलिए इसके अंदर सर्वप्रथम अपने समझते हैं कि किसी भी नंबर का या किसी भी डाटा का जब 11 से मल्टीप्लाई हो तो अपन कैसे उसको सोल्व आउट करेंगे। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास कोई भी नंबर है, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं आपको बेसिक एग्जांपल इसके समझा देता हूं ताकि अपने चीजें और भी बेहतर ढंग से समझ में आ पाए। जैसे मान लीजिए मेरे पास कोई भी एक डाटा है, एक नंबर है और नंबर मैंने मेरी तरफ से कोई भी ले लिया 324, 342 ले लेते हैं अपने, 342। अब मल्टीप्लाई करना मेरे को 11 का। देखिए आपके पास डायरेक्ट इसकी बेसिक अप्रोच है और आप उस बेसिक अप्रोच से कर सकते हैं कि आपको 11 का टेबल आता है तो 11 का टेबल आता है जिससे संबंधित आप गुना करके इसका उत्तर निकाल सकते हैं। लेकिन साथियों कभी-कभार बहुत बड़े नंबर्स भी अपने को फेस करने पड़ते हैं कि कुछ अगर आपको इस प्रकार का नंबर दे दिया जाए और फिर आपको एग्जामिनर बोले कि आपको इसको 11 से मल्टीपल करना है, क्या आपकी मल्टीपल की बेसिक अप्रोच से टाइम नहीं लग जाएगा क्या? क्या आपकी मल्टीपल की बेसिक अप्रोच से बहुत टाइम लगने के साथ साथ में गलत होने की संभावना बढ़ेगी? बिल्कुल बढ़ेगी। लेकिन अपने इन तरीकों से बचना है तो अपने इसको डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं, आइए सीखने का प्रयास करते हैं। जैसे कि 342 का गुना मैंने 11 से किया तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस नंबर से 11 का मल्टीपल कर रहे हैं साथियों। सबसे पहले इस नंबर का अंतिम अंक है उसको ज्यों का त्यों अपने यहां पर लिखेंगे और यहां का जो अंक है, प्रारंभिक अंक है, उसको भी ऐसे का ऐसा लिखेंगे।
साथियों जो आपका फर्स्ट यानी कि आपका यूनिट डिजिट था, अंतिम अंक था, अब उसका यहां पर करेंगे एडिशन। एडिशन यानी जोड़। दो और चार कितना हो गया साथियों? छह। इसका फिर आगे करेंगे, चार और तीन कितना हो गया? सात। आगे कोई डिजिट है क्या? नहीं। जैसे ही आगे डिजिट नहीं है, खत्म हो गया, वहीं तक छोड़ दो। ये जो अपने पास वैल्यू आई, ये अब इसका क्या हो गया साथियों? आंसर हो गया। कंप्लीट है यहां तक अच्छे से। तो आप इसका डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके भी देख सकते हैं, आंसर आपका यही आएगा। इसी प्रकार ग्यारह का मल्टीपल किसी भी डिजिट से या किसी भी नंबर से करते हैं तो आप उसको बेसिक इस प्रोसेस से कर सकते हैं। जैसे मैं कोई और डाटा ले लेता हूं, जैसे आपके समक्ष एक डाटा लिया जा रहा है कुछ इस प्रकार से, और मैंने इसमें ग्यारह का मल्टीपल करना है साथियों, तो आइए सीखते हैं किस प्रकार से। मैंने आपको क्या समझाया कि इसका यूनिट डिजिट जिस नंबर से आप मल्टीपल कर रहे हैं, मेरे उच्चारण को ध्यान से सुनिएगा, मेरी वाणी पर ध्यान दीजिएगा। जिस नंबर से आप ग्यारह का मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसका बिल्कुल अंतिम डिजिट यानी इकाई का अंक और उसका सबसे प्रारंभिक अंक यानी इसका सबसे फर्स्ट डिजिट, इसको ज्यों का त्यों आप उतार लेंगे। अब यहां से इसका ऐड करना स्टार्ट कर देंगे एडिशन, यानी पांच में दो ऐड किया तो कितना आ गया साथियों? सात। फिर दो का सात में एडिशन करेंगे, दो और सात कितना आ गया साथियों? नौ। फिर सात का नौ में एडिशन करेंगे और सात में जैसे ही आप नौ का एडिशन करेंगे तो सात और नौ कितना हो जाएगा साथियों? सोलह। अब सोलह का छह हासिल एक, लेकिन हासिल एक इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि आगे कोई डिजिट ही नहीं है। अगर आगे डिजिट होता तो आपको हासिल यहां पर लेनी पड़ती। अब सीधा सीधा कितना आ जाएगा? सोलह। तो ये आपका क्या आ जाएगा साथियों? आंसर आ जाएगा। करेक्ट। इसका मतलब है कि ग्यारह से मल्टीप्लाई आप अच्छे तरीके से सीख चुके हैं, ठीक है जी। ग्यारह से मल्टीप्लाई आपने अच्छे से सीखा। अब डायरेक्ट अपने क्वेश्चन पर आते हैं कि क्वेश्चन अपने एग्जाम्स के अंदर यानी आपके बैंकिंग के एग्जामिनेशंस के अंदर अगर ऐसा प्रश्न आता है और प्रश्न आता ही है तो अपने उसको किस प्रकार से सॉल्व आउट करेंगे, आइए सीखते हैं साथियों। देखिए आपके समक्ष एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, तीन सौ आठ इंटू ट्वेंटी टू प्लस ग्यारह सौ बाईस इंटू थर्टी थ्री। लेकिन साथियों यहां पर देखिए ग्यारह से डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं कर रखा। क्या ग्यारह का पहाड़ा जिसमें बाईस आता है, ग्यारह का पहाड़ा जिसमें तैंतीस आता है, ये वाले अंक दिए, यानी ग्यारह का मल्टीप्लाई दे रखा है, डायरेक्ट ग्यारह से मल्टीप्लाई नहीं है, ग्यारह का मल्टीपल है, ग्यारह का गुणज है। तो क्या इस बाईस को मैं ग्यारह इंटू दो लिख सकता हूं क्या? यस और नो? यानी ये दो का गुना मैं इससे कर दूं तो तीन सौ आठ का दुगना कितना हो गया?
तीन सौ आठ का दुगना कितना होगा साथियों? छह, आठ दूनी सोलह, छह सौ सोलह। ठीक है, डायरेक्ट स्पीड अपने को मेंटेन करनी है। तैतीस, तैतीस को क्या मैं तीन इंटू ग्यारह लिख सकता हूं? तो इसका तीन से गुना, तीन दूनी छह, तीन दूनी छह, ग्यारह तीन तैतीस इंटू ग्यारह। अब वही अप्रोच आ गई कि ग्यारह का गुना, यहां पर भी ग्यारह का गुना, ये ग्यारह बच गया था ना। अब देख लो ग्यारह का गुना करना मैंने अभी आपको सिखाया है, यहां से छह उतार लूं और यहां से छह उतार लूं। अब ऐड करता चला जाऊं, यहां से छह और एक सात, पीछे से स्टार्ट करना है, एक और छह सात, ये आ गया यहां तक प्लस। आगे चलिए, अब ग्यारह का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो अप्रोच क्या मैंने बताई आपको कि इसका अंतिम डिजिट छह है, एज इट इज लिख लिया अपने साथियों, और इसका फर्स्ट डिजिट तीन है, एज इट इज लिख। जोड़ना स्टार्ट करेंगे पीछे से, मैं बार बार कह रहा हूं ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। पीछे का मतलब अंतिम से, यानी यूनिट डिजिट से। छह और छह बारह, बारह का दुआ हासिल अब बचेगी एक। आगे वाले के जोड़ना है छह और तीन नौ, नौ और एक दस, दस की जीरो, फिर से हासिल बची एक। फिर आगे वाले में जोड़ना तीन और तीन छह, छह और एक कितना आ जाएगा साथियों सात। अच्छे से समझ में आ रहा है? स्टेप बाय स्टेप मैं आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे समझा रहा हूं, फिर आपको स्पीड में अपने आप करना है, स्पीड मेंटेन करनी है। अप्रोच पर काम सीख लिया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, स्पीड बन जाएगी। मेथड पता है तो डायरेक्ट गुना करने से बचेंगे, स्पीड अपने आप मेंटेन हो जाएगी। ठीक है, अब इसके अंदर ऐड करना है, ठीक है साथियों, और ऐड करना मैंने कल आपको बेहतरीन ढंग से सिखाया है। कॉपी पेन लेकर आपको साथ में बैठना है, खुद से ऐड करिए और जल्दी से जल्दी इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दिस क्वेश्चन बहुत ही अच्छा प्रश्न है और यह प्रश्न आपका इसके अंदर डेसिमल के अंदर भी है। बहुत बार स्टूडेंट सोचता है कि सर डेसिमल के जो नंबर है यानी जो दशमलव के अंक हैं उनको कैसे हल करेंगे, तो आइए थोड़ा डेसिमल पर भी काम करते हैं। साथियों क्वेश्चन क्या दे रखा आपको, चार सौ छियासी इंटू ग्यारह प्लस चौवालीस इंटू तीन पॉइंट पांच इज इक्वल टू क्या होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले देखिए ग्यारह का मल्टीपल करना है, तो ग्यारह का मल्टीपल करना मैंने आपको अभी सिखाया था। ग्यारह का मल्टीपल करेंगे इसके अंदर तो इसका अंतिम डिजिट छह और यहां पर ये चार एज इट इज आ जाएगा। अब ऐड करते जाओ, छह और आठ कितना हो गया साथियों चौदह, छह और आठ कितना हो गया चौदह, चौदह का चार कैरी कितना आया साथियों वन। फिर आगे आठ और चार बारह, बारह और एक कैरी था तेरह। अब कैरी नहीं लेंगे क्योंकि आगे डिजिट ही नहीं बचा, तो कैरी लेने का कोई मतलब नहीं। ठीक है जी, प्लस।
आगे चलें, यहां तक पहुंच गए। अब देखिए यहां पर यह मल्टीप्लाई करना है चौवालीस। अब डायरेक्ट चौवालीस से नहीं करना सिखाया तो चार इंटू ग्यारह से करना सिखाया है कि मैंने, चार इंटू ग्यारह इंटू तीन पॉइंट पांच है, तो पैंतीस का चार से पहले गुना कर दो, पांच चौका बीस जीरो, चार तीन बारह और दो चौदह, यानी एक सौ चालीस, यानी चौदह पॉइंट जीरो, यानी चौदह इंटू गुना किसका करना है ग्यारह से, ग्यारह से चौदह का गुना मैंने अभी सिखाया, इसका अंतिम डिजिट, इसका फर्स्ट डिजिट, चार और एक कितना आ गया साथियों, डायरेक्ट पांच। अब इसमें ऐड करना है, आगे ऐड करने का काम आप सभी को आना चाहिए, ठीक है जी, तो ऐड आपको आना ही आना चाहिए, श्योर कंप्लीट है तो आगे आप ऐड कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एडिशन मैंने आपको कल सिखाया है अच्छे से, तो एडिशन वाली क्लास और सब्ट्रैक्ट वाली क्लास आपको अच्छे से सीखनी है साथियों, तो एडिशन आप देख लेना और आप इसको ऐड करते चले जाना, क्योंकि होमवर्क मैंने आपको दिया था और होमवर्क आपको करना अच्छे से आना चाहिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो आपका मल्टीपल के अंदर टाइप सीखेंगे साथियों वो रहेगा आपका हंड्रेड बेस्ड मल्टीप्लाई, कि ऐसा नंबर या ऐसी संख्या जो आपके सौ के आसपास हो। ये सौ के आसपास है क्या, हंड्रेड के आसपास है, तो इसीलिए टॉपिक का नाम क्या बना, हंड्रेड बेस मल्टीप्लिकेशन। देखिए अब आप इसमें डायरेक्ट अप्रोच लगा सकते हैं कि सर मैं एक सौ छह का गुना डायरेक्ट एक सौ आठ से कर दूं तो बेहतर रहेगा, लेकिन बच्चों ये बात भी ध्यान से सीखो कि एक सौ आठ का गुना अगर आप इस अप्रोच से कर रहे हो तो इसका मतलब आप बैंकिंग के आसपास में भी नहीं हो, you are not banking candidate, yes और नो। ये तो अपन पहली दूसरी में सीखते आए हैं, और तीन डिजिट का ये मल्टीप्लाई है, काफी लेंथी पड़ेगा। तो सर अप्रोच क्या है, आइए कॉन्सेप्ट सीखते हैं साथियों। क्या ये सौ से छह प्लस है और ये सौ से आठ प्लस है, यानी कि सौ से ये छह ज्यादा है और ये सौ से आठ ज्यादा है, और बेस नंबर कितना अपना सौ है, क्योंकि सौ के अधीन देख रहे हैं, सौ का बेस्ड मल्टीपल देख रहे हैं। जो भी ज्यादा और कम होगा उसका आपस में कर देंगे गुना। आठ छिक कितना आ गया अड़तालीस, लेकिन प्लस का बेस कितना था सौ, उसमें इन दोनों का जोड़ कर देंगे। ध्यान से सुनो वाणी को स्टेप बाय स्टेप। आठ और छह कितना हो गया मेरे पास चौदह, सौ में चौदह जोड़ेंगे कितना आ गया एक सौ चौदह। सौ में क्यों जोड़ा, क्योंकि बेस नंबर था सौ। अब इसको डायरेक्ट इसके साथ मिला देंगे, एक सौ चौदह यहां से आया, गुना किया था अड़तालीस, वो ये रहा। आंसर कितना आया एक सौ चौदह अड़तालीस।
क्या ये तरीका अच्छा लगा और कितने कम समय के अंदर आपने उत्तर को निकाला। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं ताकि आपको और बेहतरीन ढंग से समझ में आ जाए। जैसे कि मैंने क्वेश्चन ले लिया 109 इंटू 105, 100 के बिल्कुल आसपास में है और ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। 109 का गुना 105 से करना है साथियों, तो क्या करेंगे, आइए 109 यानी 9 ज्यादा है और ये कितना है, 5 ज्यादा है। 9 पंजा कितना हो गया, 45। अब फास्ट करेंगे टू दी स्पीड, 45 आ गया। 100 क्या था इसका बेस था, 9 और 5 कितना हो गया, फिर से 14, ठीक है, 14 जोड़ेंगे कितना आ गया, 114 और 45 वो था, तो 114 45। This is your answer. मेरे को इस प्रश्न को करने में 10 से 15 सेकंड समझाने में लगे हैं और आप परीक्षा में करेंगे तो इससे भी मिनिमम टाइम ऑफ पीरियड में क्वेश्चन को सॉल्व आउट कर पाएंगे। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए कितना अच्छा प्रश्न है ये। हाँ जी, प्रश्न को देखिए यहां से, ये माइनस नहीं है साथियों, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक, ये प्लस का 94 है। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व आउट करते हैं। आइए आप कॉपी पेन साथ में लेकर बैठे और जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए जैसे मैंने अभी बताया। देखिए 106 है और इंटू 108 है प्लस 92 है इंटू 94 है। सोल्व करेंगे कैसे, वही चीज, प्लस का 6 है 100 से, 100 बेस नंबर है और प्लस का 8 है, 8 छह कितना आ गया साथियों 48, प्लस का आया 48, 100 बेस नंबर था, 8 और 6 कितना हो गया 14, इसमें जोड़ दिया, ये आ गया 114 और 48, 114 48, प्लस का बीच में प्लस चल रहा है क्वेश्चन में। इस वाले को सोल्व आउट कर लेते हैं। आइए 92, 92 कम है या ज्यादा है, कम है, कितना कम है, माइनस का 8 कम है। 94 100 से कम है या ज्यादा है, कम है, कितना कम है साथियों, माइनस का 6 कम है। 8 छह फिर से 48, दोनों को जोड़ेंगे, दोनों को जोड़ेंगे, ठीक है ना, तो कितना आ जाएगा साथियों, माइनस का 14। 100 क्या था, बेस नंबर था, माइनस का 14 कम कर देंगे, कितना आ गया 86, और ये पड़ा था 48, 86 48, मिला दिया दोनों को। अब दोनों को ऐड कर दो। ऐड करना मैंने आपको सिखाया था, एडिशन का काम आप सभी को करना है, ठीक है जी। इसमें ऐड करना है 86 48 और जल्दी से जल्दी ऐड करके ऑप्शन में से चूज कीजिए कौन सा आंसर आ रहा है, ठीक है, जल्दी से जल्दी। गॉट इट, समझ में आ गया, वेरी गुड। आगे चलते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्रोसेस आपको समझ में आ रही है कितना आसान तरीके से कर रहे हैं, और इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके ऐड करना हो तो ये बहुत ही कठिन क्वेश्चन बन जाता है। इतना टाइम अपने बैंकिंग एग्जामिनेशंस के लिए इनफ नहीं है, ठीक है साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को पढ़िए, उत्तर देने का साथ प्रयास करें, क्योंकि ये मैंने आपको कल ही बताया था, practice to a make success, क्योंकि अभ्यास ही सफलता को बनाता है। जब तक खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको क्वेश्चंस और आपको टॉपिक क्लियर नहीं होगा। क्वेश्चंस देखिए साथियों, 103 इंटू एक सौ पांच प्लस 88 इंटू 95, ठीक है जी। जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस को देख के सॉल्व करने का प्रयास कीजिए साथियों। हाँ जी, देखिए ये कितना है, 100 में से 3 प्लस है और ये 100 में से 5 है। ये साथियों पहले एक बार इतना पोर्शन सोल्व करते हैं, पांच तीन पंद्रह प्लस का आ गया 15, ठीक है जी। बेस नंबर कितना था 100, 3 और 5 कितना हो गया साथियों 8, 8 इसमें क्या जोड़ देंगे 108, और ये 15 था इसमें मिला देंगे, यहां आ गया 108 15 प्लस 88 माइनस का 12 है, 100 से 12 कम है, और ये माइनस का 5 कम है, 12 पंजे 60, माइनस का आ गया 60, याद रहेगा, ठीक है जी। अब यहां पर देखिए आगे आप इसको कैसे सोल्व करेंगे। बेस नंबर कितना है मेरे पास 100 है, बेस नंबर कितना है मेरे पास 100 है, और बेस नंबर मेरे पास 100 है तो कैसे होगा सर, इन दोनों को जोड़ देंगे, माइनस का 12 और माइनस का 5, ठीक है जी। तो ये कितना आ जाएगा आपके पास 17, कम कर दो 100 में से, और 100 में से 17 कम करेंगे तो ये साथियों आपका कितना आ जाएगा 83, 60 ये रहा, मिला दो 83 60 और 10,815। जल्दी से जल्दी ऐड करें और उत्तर निकालें, ठीक है जी। जल्दी से जल्दी ऐड करें और उत्तर निकालें। कमेंट बॉक्स के अंदर सभी के आंसर आने चाहिए, जो मैं आपको ऐड करने को बोल रहा हूं, सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए, तभी पता चलेगा, माना जाएगा आप प्रैक्टिस कर रहे हैं साथ साथ में और बहुत अच्छे से लेक्चर को अटेंड कर रहे हैं और आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। मैं फिर से कहूंगा, मैं डेली इस लेक्चर में आपको एक ही बात कहूंगा, speed maintenance only for expert बनना है, to be calculative expert, calculation expert बनना है साथियों अच्छे से। और इस लेक्चर का टाइमिंग आपका प्रतिदिन 7:30 बजे रहेगा, तो आपको ये डेली लेक्चर अटेंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, हाँ जी, सबसे पहली बात, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अभी तक जो अपने कर रहे थे वो 100 से या तो बड़ा नंबर था और या छोटा नंबर था, सीरीज में चल रही थी। लेकिन अब की बार उसने मिक्स दे दिया कि एक नंबर तो बड़ा दे दिया और एक छोटा दे दिया। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो अभी तक अपने प्रीवियस जो चल रहे थे, जितना भी टॉपिक पढ़ा है उसमें या तो प्लस चल रहा था 100 से या माइनस चल रहा था 100 से, 100 से कम कम, 100 से ज्यादा ज्यादा, एक ही सेट में। लेकिन अब की बार एक तो 100 से ज्यादा है और एक 100 से कम है। तो सर इसका प्रोसेस बेहद और बेहद आसान है, सेम टू सेम तरीका है। आइए सोल्व करते हैं। 102 इंटू नाइन्टी सेवन, वही बात कि कितना कम है कितना ज्यादा है। ये साथियों दो ज्यादा है और ये तीन कम है। तीन दूनी छह, माइनस का आ गया यहां पे छह। ठीक है जी। अब देखिए यहां पर अपने को बेस रखना वही 100, क्योंकि 100 से कम ज्यादा है। दोनों को करेंगे ऐड तो ये आ जाएगा माइनस का वन, सौ में से माइनस का वन कम करेंगे 99। लेकिन अब छह को मिलाएंगे नहीं क्योंकि ये माइनस का छह है, इसको प्लस बनाना पड़ेगा यहां पे। क्यों? क्योंकि एक नंबर कम है एक ज्यादा है। पिछले वाले में भी तो सर माइनस का यहां पर 60 आ ही रहा था, लेकिन नहीं साथियों, वहां पर दोनों के दोनों नंबर छोटे छोटे थे, सौ थे, या एक नंबर बड़ा है सौ से, एक छोटा है। तो इसको प्लस बनाने के लिए क्या करूं मैं, इसमें से 100 का कोलैबोरेशन कर दूं। अगर यहां से 100 को मैं इसमें से कम करता हूं, यानी कि 100 में से इसको कम करता हूं, तो यहां से मेरे को एक और कम करना पड़ेगा, यह ध्यान रखना। 100 से कम मल्टीप्लाई वाले नंबर को और यहां से ऐड किया उसमें से एक कम, 99 में से एक कम कर दिया 98, और 100 में से 6 कम कर दिए तो कितना आ गया साथियों 94। तो उत्तर आ गया 98 94, 98 94। This is your answer. कितना आसान रहा, सिर्फ एक टर्म अपने को याद रखनी है कि मल्टीप्लाई वाले नंबर में से, यानी 100 में से इसको कम करना है क्योंकि बेस नंबर 100 है, और यहां आपको एक कम कर देना है, 99 में से एक कम कर देना है ताकि पॉजिटिव बन जाए ये उत्तर। ठीक है जी, पॉजिटिव बनाने के लिए ये काम कर रहे हैं, सिर्फ एकमात्र उद्देश्य। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं सोल्व। जल्दी से जल्दी सोल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। कॉपी निकालिए और सॉल्यूशन करना स्टार्ट कर दीजिए। क्वेश्चन क्या है, 92 इंटू एक सौ तीन इज इक्वल टू क्या होगा मल्टीप्लाई। देखिए 100 में से 8 कम है और ये 100 में से 3 ज्यादा है। आठ तीन चौबीस माइनस का आ गया, यस और नो। माइनस का 8 है प्लस का 3 है, ठीक है, ऐड करेंगे कितना आ जाएगा साथियों, पांच माइनस का कम कर देंगे कितना आ जाएगा 95। लेकिन इसको प्लस बनाना है तो भैया इसको 100 में से कम कर दें, 100 में से 24 कम करेंगे कितना आ जाएगा छिहत्तर, और यहां से एक कम करना पड़ेगा चौरानवे, तो योर आंसर चौरानवे छिहत्तर मिला देंगे यहां पर। ठीक है जी, कितना कम समय लगा, 10 से 15 सेकंड मात्र। कॉपी पेन सभी बच्चों ने निकाल रखा है, क्वेश्चन लिखिए जल्दी से, 96 इंटू एक सौ छह। कमेंट बॉक्स में सभी बच्चों का उत्तर आना चाहिए ज्यादा से ज्यादा, ताकि मैं समझ पाऊं कि आपको अच्छे से टॉपिक समझ में आ रहा है और आप बैंक एएफओ के लिए फुल डेडिकेशन के साथ इस बैच को देख रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बेहद और बेहद आसान और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का, और ये क्वेश्चन आपका बैंक एग्जाम्स में आया हुआ है इसलिए इसको उठाया हुआ है और आपको इसको सोल्व आउट करना है। क्वेश्चन देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, 102 इंटू नाइन्टी सेवन प्लस एक सौ चार इंटू नाइन्टी सिक्स, और ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे। एग्जैक्टली 102 100 से 2 ज्यादा है और यहां पर ये 100 से 3 कम है। एक पोर्शन को सॉल्व आउट कर ले पहले, तीन दूनी कितना आ गया साथियों, माइनस का 6। 100 इसका क्या था, बेस था, लेकिन दोनों को जोड़ेंगे प्लस का 2 है उधर माइनस का 3 है, तो माइनस का 1 बचेगा, 99 यहां पर आ जाएगा। यह भी सॉल्व आउट किया था क्वेश्चन। प्लस बनाने के लिए 100 में से कम कर देंगे कितना आ जाएगा साथियों, 94, और इसमें से एक कम करेंगे यहां वाले में से तो 98, दोनों को कोलाबरेट करेंगे तो 98 94, बीच में प्लस चल रहा है क्वेश्चन के यहां पर। यहां पर देखिए 104 है साथियों, 4 ज्यादा है 100 से और यहां 4 कम है, 4 चौक कितना आ गया माइनस का 16, दोनों को ऐड करेंगे कट जाएगा 0, क्योंकि प्लस का 4 माइनस का 4 0 बचा, तो 100 में से 0 कम करेंगे 100 ही आ जाएगा। ठीक है, लेकिन इसमें 100 अपने को कम करना पड़ेगा प्लस बनाने के लिए, 16 कम कर दिया 100 में से तो 84, और यहां से एक कम कर देंगे तो 99। ठीक है जी, तो ये आ गया 99 84। ऐड कीजिए सभी बच्चे जल्दी से जल्दी। क्या ऐड करना है मेरे प्यारे बच्चों, 98 94 प्लस 99 84, ऐड कीजिए दोनों को और जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में उत्तर बताइए। शाबाश। ऑप्शन आपके सामने मैंने इसीलिए दिए हैं क्योंकि आप इसको ऐड करके माइंड सॉल्विंग मेथड से या यूनिट डिजिट मेथड मैंने प्रीवियस लेक्चर में सिखाया है, वहां से आप इसको ऐड कर पाएं। साथ साथ में आपकी प्रैक्टिस भी करवा रहा हूं, आपको सिखाता भी चला जा रहा हूं और आप इसको सीखते चले जा रहे हैं। नेक्स्ट हंड्रेड बेस मेथड सीखते हैं साथियों कि और भी बहुत सारे ऐसे डाटाज अपने को कभी कभार देखने को मिलते हैं जो हंड्रेड बेस्ड हो, क्योंकि इस डाटा में देखिए 403 408, लेकिन सर ये 100 के आसपास तो नहीं है, लेकिन क्या ये 100 के गुणज है क्या? 408 403, 100 का 4 गुना 400 होता है, और ये जो आपका क्वेश्चन है वो 400 की श्रेणी में है, 403 408। तो निष्कर्ष निकला कि सर ये 100 बेस्ड ही मल्टीपल है, बस थोड़ा सा चेंज होगा, ये 100 बेस्ड ही मल्टीपल है। 100 बेस्ड मल्टीपल अपने अच्छे से सीख चुके हैं, बस थोड़ा सा ही चेंज है इसके अंदर। ठीक है जी, कंप्लीट। आइए सीखते हैं साथियों, 403 इंटू चार सौ आठ, लेकिन अब की बार 400 है तो बेस नंबर आपका 100 नहीं होगा, 400 होगा। तो 400 से 3 ज्यादा है और ये 400 से 8 ज्यादा है, 8 तिया 24, वही काम तो करना है, प्लस का 24। ये काम अपने पहले भी करते आ रहे हैं और इस क्वेश्चन में भी करना है। यहां थोड़ा चेंज आएगा, 400 था अपने पास, यहां पर अपने पास कितना था, 400 था, और इसको ऐड करना है, 4 और 3, 8 और 3 कितना हो गया, 11, तो ये टोटल आ गया अपने पास 411। लेकिन ये 400 बेस नंबर है इसका, तो अब इसमें गुना कर देंगे 4 का, बस अंत में ये काम करना है, बाकी सेम प्रोसेस। चार एकम चार, चार एकम चार, चार चौक सोलह और 24 है, मिला देंगे तो उत्तर आ जाएगा सोलह चौवालीस चौबीस, सोलह चौवालीस चौबीस, दिस इज योर आंसर। फिर से सीखो, बेस नंबर में उसी नंबर का गुना, 400 की श्रेणी है 4 का गुना, क्यों? क्योंकि 100 का 4 गुना 400 है। 300 की श्रेणी होती तो 3 का गुना, क्यों? क्योंकि 100 का 3 गुना 300 है, तो जितने गुना है उतना गुना कर दिया। 411 में 4 का गुना कर दिया, 24 और इसको मिला दिया, प्रोसेस तो वही है, बस टर्म कहां चेंज हुई, 4 का गुना किया। क्यों किया? इस वजह से किया, क्यों? क्योंकि 100 का 4 गुना 400 है। समझ रहे हैं बात को बढ़िया से? ठीक है जी। चलिए एक क्वेश्चन और है, सेम टू सेम क्वेश्चन है कि सर अगर एक ज्यादा आ जाए और एक कम आ जाए, फिर वही चीज कि पहले तो सेम था चीज और अब की बार एक ज्यादा आ जाए और एक कम आ जाए, तो कि 400 से एक ज्यादा है और एक कम है। अब ये 400 से कितना कम है, बेस नंबर है 400, ठीक है, तीन सौ छियानवे इंटू चार सौ तीन, चार सौ से कितना कम है मेरे प्यारे बच्चों? चार कम है सर। चार सौ से कितना ज्यादा है? तीन ज्यादा है सर। चार तीय माइनस का बारह है सर, गुना करना है यहां पर रखना है। बेस आपका चार सौ है सर, और दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? माइनस का वन। अगर यहां प्लस का होता तो जुड़ जाता, ये माइनस का होता तो, लेकिन ये माइनस का पहले से ही, ठीक है। ये कितना आ गया आपका? तीन सौ निन्यानवे, लेकिन बेस चार है यानी चार सौ बेस है, तो सौ का कितने गुना है चार सौ? सर चार गुना है, तो यहां पर गुना भी किसका करेंगे? चार का करेंगे। नौ चौक छत्तीस छह तीन, नौ चौक छत्तीस तीन उनचालीस नौ तीन, नौ तीय चार तीय बारह, बारह और तीन पंद्रह। लेकिन एक बात सीखिए साथियों, एक बड़ा है एक छोटा है, और यहां पर माइनस का है, इसको तो प्लस बनाना ही पड़ेगा। यहां पर माइनस का है, इसको प्लस बनाना पड़ेगा। और पूर्व जब अपने हंड्रेड प्लस का मल्टीपल सीखा था तो क्या उसमें अपने इसको प्लस में चेंज नहीं कर रहे थे क्या? सर कर रहे थे, प्लस में चेंज कर रहे थे ना, बिल्कुल। तो प्लस में चेंज करने के लिए वही काम करना होगा, प्लस में चेंज करने के लिए वही काम करना होगा। क्या? सौ में से कम कर दो, बारह को कम करेंगे सौ में से तो कितना आ जाएगा? अट्ठासी। और इसमें से एक कम करते हैं, रूल पंद्रह पिचानवे और अट्ठासी को यहां पर मिला देंगे, अट्ठासी। उत्तर आ गया पंद्रह पिचानवे अट्ठासी, पंद्रह पिचानवे अट्ठासी। गुना करके देख लो, उत्तर यही है। क्वेश्चंस दे रहा हूं आपको मैं, और भी क्वेश्चंस कीजिए आप। पांच सौ तीन इंटू पांच सौ सात, बेस नंबर क्या होगा सर जी? पांच सौ, क्योंकि सीरीज है पांच की। लास्ट में गुणा किसका करेंगे? पांच का। क्यों? क्योंकि सौ का पांच गुना है पांच सौ, सौ का पांच गुना है पांच सौ। अब इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में सभी स्टूडेंट्स का आना चाहिए। यस और नो? इतने क्वेश्चन थे आज के लिए, ठीक है जी। चलिए, तो आई होप आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा और आज आपने बहुत सारे प्रश्नों को सीखा, मल्टीप्लाई के ढेरों तरीके आपने सीखे, ठीक है जी। अंत में मैं आपको एक प्रश्न देके जा रहा हूं और उस प्रश्न का उत्तर आपको सभी बच्चों को कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है जी। चलिए, प्रश्न है आपके लिए, होमवर्क के तौर पे क्वेश्चन ले लीजिए साथियों। होमवर्क क्या मैं आपको दे रहा हूं आज का, आज का होमवर्क रहेगा दो सौ छह इंटू दो सौ तीन प्लस एक सौ नौ इंटू एक सौ चार। एक तो इसका उत्तर चाहिए हमें। अब ये 200 की सीरीज चल गई तो बेस नंबर मैं फिर से कह रहा हूं बच्चों 200 लेना है यहां पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 605 इंटू पांच सौ चौरानवे, इसका उत्तर आना चाहिए सभी बच्चों का। एक क्वेश्चन और लिख दे रहा हूं आपके लिए, तीन सौ पिचानवे इंटू चार सौ चार प्लस एक सौ आठ इंटू नाइन्टी थ्री, उत्तर क्या होगा? ये तीन प्रश्न है आपके लिए जिसको आपने सोल्व करना है और अपना जजमेंट देना है कि आपने आज की क्लास से कितना सीखा और कितना बेहतर सीखा। क्या आप कैलकुलेटिव एक्सपर्ट बने? क्या आज आपको वास्तविक तौर पे नया सीखने को मिला? बिल्कुल। हर रोज इस लेक्चर को अटेंड करना है और हर रोज मैथमेटिक्स के अंदर आपको नया सीखने को मिलेगा और आप वास्तविक तौर पे कैलकुलेटिव एक्सपर्ट बनेंगे और बनेंगे। ठीक है साथियों, आई होप अच्छा लगा होगा सेशन। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।